तो दोस्तो आज हम फिर से आपके लिए लेकर आए हैं देश दुनिया की सभी ताज़ावडी ख़बने फटाफट एक एक कर विश्तार से आपको बताएंगे तो वीडियो को अंतक जरूर देखें दोस्तो वीडियो बनाने में हमें काफी महनत लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें जब दोस्तो पहली ख़बन में आपको उताएंगे जो बिग ब्रेक की न्यूस सामने निकल कर आ रही है कि चीन से मोधी सरकार को लग सकता है जटका सैटिलैट इमेज से हुआ इसमें बेरोजगार ने मोधी और योगी सरकार की उड़ाई नीद बहीं आपको उताने कि मोधी के बाद योगी अधितनात के वीडियो पर भी आए जबदस्त रिकार्ट तोड डिसलाइक तो राहुल गादी ने भी बोल दिया हमला कहा लाइक कॉमेंट बंद कर सकते हैं ल चमंती राजनाज सिंग पर बोल दिया जोरदार हमला कहा ये नहीं ले पाएंगे चीन से हमारी एक हजार वर किलोमीटर कबजा की हुई जमीन इनमें नहीं है इतनी तागत इस वीच अगली खबर में आपको बताएंगे कि उत्तर प्रदेश के मुखमंतरी योगी अधितना ने गाए पालने को लेकर कर दिया बड़ अलान उत्तर प्रदेश में बे सहारा गाए पालने पर पिरतेग ब्यक्ति को मिलेंगे 900 रपे अगर दो पालोगे तो योगी सरकार देगी 1800 रपे तो योगी ने कर दिया है बड़ा एलान इसे वीच अगली खबर में आपको उताए कि भारत चीन तनाप के बीज पाकिस्तान ने कर दिया भारत पर हमला जम्मू कस्मीर के हंदवाडा में पाकिस्तान गोलाबारी में भारत का एक जवान सहीद दो हो गए हैं बुरी तरह से घायल तो भारत को घेनने की चारो तरब से हैं इन देसों की तैयारी इस वीच अगल सरकार का फिर कसा सिकंजा नकलव और गाजियाबाद में बने हज हाउस के निर्मार की जाच कराने के योगी ने दे दिया आद आहरोप कहा करोडों का इसमें किया है आजम खान ने घोटाला इस वीच अगली खवर में आपको बताएंगे कि ट्रस्ट ने कर दिया बड़ा एला इसी वीच अगली खवर में आपको बताएंगे जो बिग ब्रे की न्यूस सामने निकल करा रही है कि कनया कुमार की नाइट तच्छीनने के लिए दाखिल याचका को हाई कोट ने किया खारिज बही भक्त पर लगाया 25 हैया रुपे का उल्टा जुर्माना तो दोस्तों सभ ये खवरों को विस्तार से एक एकर आपको बताएंगे तो वीडियो को अंतक जरूर देखें इसी वीच बटे दोस्तों पहली खवर की न्यूस सामने निकल करा रही है कि चीन से मोधी सरकार की फिर बड़ी मुस्किलें चीन ने आज उत्रखन में बड़ी संक्या में भारत क के हालात सीधे युद्ध की तरफ इसारा कर रहे है इसे बीच बड़ी खवर सामने निकल करा रही कि भारत और चीन के रक्षम अंतियों के बीच बैटा कोई और इस बैटा के कुछी घंटे बाद चीन ने भारत को युद्ध की खुली धमकी दे दी और कहा भै अपनी एक इ किलो मीटर दूर चीन ने बंबारूद लेकर अपनी सेना को ख़़ा कर दिया है और बड़ी संक्या में यहां चीनी फोच पहुच रही है लंबी लड़ाई लड़ने के लिए चीन ने यहां इस्ताई वेस केम्प भी बना दी है जो अब लद्धाक से भी बड़ा खत्रा भा ही आपको दाने की भारत को चारों तरफ से चीन एलेसी पर घेर रहा है और फिर भारत पर हमला करेगा तो यह बड़ी ख़बर सामने निकल करा रही है कि अब भारतिये सीमा से महज 12 किलोमीटर दूर चीन ने अपनी सेन ने चौकिया बनाई है और भारी संक्या में अपने से इन को हर हतियारों को जमा कर रहा है भारत के खलाप युद्ध के लिए ये बड़ी ख़बर सामने निकल करारी की उत्तरा खन में किस तरह से चीन नई चाल चला है इसी बीच बट दोस्त अगली ख़बर के ओर तो मोधी सरकार का देश के यूबाओं ने किया 22 कार अब देश की जनता की आवाज नहीं जा दोस्ता आपको दाने कि इन दनों बीजेपी बुरी तरह से घिरी हुई है और देश की जनता लगतार बीजेपी का वहिसकार कर रहे है इसका जीता जाकता उदारान प्रधानमंति मोधी का हाली में यूटूब पर अपलोड हुआ बीडि देश की जनता की आवाज नहीं जा दोस्ता आपको दाने कि इन दोनों परिक्षाओं और यूबाओं के रोजगार और देश की तबाह हुई अर्थवेस्ता को लेकर रहुल गांदी लगतार हमला बोले है वहिए आपको बताने कि एक बात फिर से आरार भी परिक्षाओं के संदर में अपनी बात रखत हुए राहुल गांदी ने मोदी सरकार पहमला बोला राहुल गांदी ने ट्वीट कर लिखा कि वो डिसलाइक कमेंट बंद कर सकते हैं यूटूब पर से लेकिन देश की यूवाओं की आवाज नहीं हम आपकी बात दुनिया के सामने रखेंगे हमने अपने ट्वीट में आर आर भी एकजाम डेट का इस्तमाल भी किया है वह आपको बता दें कि छातर लगातार मांग करें कि मोदी सरकार भरती लिकाल देती है तो परिक्षा का पता नहीं और परिक्षा हो जाती है तो रिजल्ट का पता नहीं और रिजल्ट आ जाता है जोईनिंग का पता नहीं तो इसी वीज बड़त दोस्ता अगली ख़वारी के ओड जो बिग ब्रेक की न्यूज सामने निकल करा रही है कि आसुद्दीन उवैसी ने वारत और चीन तनाप को लेकर राजना सिंग और बीजेपी पर बोला जोरदार हमला कहा इन लोगों ने दे आसुद्दीन उवैसी ने ट्वीट कर कहा कि राजना सिंग सर आप चीनी रक्षमनती से मासकों में ये कहने जा रहे हैं कि वह हमारी उस 10,000 वर किलोमिटर जमीन को विना किसी सर्थ खाली करे जिसे उसने चार महीने पहले से लद्दाग में कबजा कर रखा है या आप भी प कि हमारे जमीन पर कोई नहीं आया है हम उस सच जानना चाहते हैं देश की जनता को आखिरकार बीजेपी सच कब बताईगी वहीं आगे सुद्दीन उवैसी ने बीजेपी पर तंच कस्ते हुए का है कि भारत का ये कहना था कि वह चीन से दिपक्षिय तरीके से बेबास सुल ज लेगा और अब रूस की मदद लेकर आपने भारत को कमजोर कर दिया अगर आप चीन से एक विजय युद्दा के रूप में बात करते तो इससे आपको फायदा मिलता लेकिन आपने उनसे ऐसे बात की जैसे आप चीनी सेना के सामने हार गए हो और आपको चीन से डर लगता ह तो किस तरह से असुद्दीन वैसी ने भारत और चीन तनाप को लेकर केंदर की मोधी सरकार और रक्षा मंतरी पर ही सवाल खड़े कर दिये हैं इसी बीच पे तो दोस्ता अगली खबर के ओर तो उत्तर पिर्देस के मुख मंतरी योगी अधितनात ने गाय को लेकर किया जो पालन को बड़ाबा देने के लिए एक बड़ा कदम उठाया है योगी अधितनात ने उत्तर पिर्देस में बे सहारा गाय को पालने के इच्चुक रखने वाले लोग को पिर्ती गाय 900 रपे महीने देने का एलान कर दिया यानि आगर आप उत्तर पिर्देस में कोई बे सरकार के सामने 60 साल के किसान और गाय में बहुत फर्क हो गया जो 60 साल से देश को अनाच उगा कर देश की सेवा कर रहा है किसान लेकिन उसकी पिलसन की योगी सरकार कोई फिक्र नहीं है और उसकी पिलसन 500-600 रपे पिर्दी महीना देती है लेकिन अगर आप किसी एक बे सहा की नजरों में इनसान से ज़्यादा गाए की कीमत हो गई है तो यह बड़ी ख़बार है कि योगी सरकार एक गाए को पालने पर 900 रपे पिड़ती महीना देने वाली है इसी बीच बत दोसा अगली खबर के ओर तो सुसान सिंग राचपूत सुसाइट केस को लेकर गोधी मीडि पर भड़के इंडिया टीवी के पत्र का रजत सर्मा कहा इन लोगों ने हधी पार कर दी जदोसा अपुदा दें कि न्यूज ब्राड कास्ट एसोसियेशन एन बीए के अध्यक्ष रजत सर्मा ने सुसान सिंग राचपूत मौत मामले में टीवी चैनलों की को दोस नहीं दिया जा सकता वहीं आपको उता दें कि उन्होंने काया कि जिस तरह से सुसान सिंग राचपूत केस को लेकर गोधी मीडिया ने उर्सके पक्ष में प्रोपगेंडा चलाया और कई लोग को बदनाम किया और अन्य खबरों को चुपाया मोधी सरकार द्वारा जीडीपी का हाल और अन्य देश की आर्टिक इस्तिती को चुपाया ये बहुत बड़ी गलती है और आगे उन्होंने काया कि जिस तरह से जज के बनने के चकर में कुछ न्यू चैनलों ने तो रिपोर्टिंग की हदीपार कर दी और ऐसा लग रहा था कि CBI नहीं बलकि मीड या शेनली सुसान सिंग राजपूत की CBI जाज कर रहे तो ये जवड़जस्त हमला उन्होंने बोला है उन्होंने काया कि अब मीडिया को इसका कर्ज चुकाना होगा तो ये जवड़जस्त हमला अपने ही मीडिया परिवार पर बोला है रज़त सर्मा ने इसी बीच बरते जा दोस्ता आपको दाने कि भारत और चीन की वीच LAC पर तनाब बना हुआ है और इसी का फायदा उठात हुए आज पाकिस्तान ने भारत के जम्मू कस्मीर पर हमला कर दिया है उत्तरी जम्मू कस्मीर के हंदवारा के नोगाम सेक्टर में LAC के करीब पाकिस्तान द्वारा फायरिंग में भारत का एक जवान सहीद हो गया है जबकि दो अन्य जवान घायल हो गया है सूतरों से मिली जानकारी के अनुसार सनिवार को पाकिस्तान की ओर से नोगाम सेक्टर में सेना की अग्रम चोक्यों को निसाना बना गया वतादे की पाकिस्तान द्वारा गोलवार की गई इस जिसमें एक पोश्ट पर तैनात जवान सहीद हो गया है जबकि दो बुरी तरह से घायल हो गया तो किस तरह से भारत और चीन तनाव का फायदा पाकिस्तान उठा रहा है और जम्मू कस्मीर को हत्याने के चक्र में गोलावारी कर रहा है और हमारे भारतिय जवानों सहीद कर रहा तो ये बिक ब्रेकी न्यूस सामने निकल कर आ रही है पाकिस्तान से इसी भीजबत दोस्त अगली खबर के ओ तो आजम खान पर योगी सरकाने फिरकसा सिकन्या गाजियाबाद नकलों में बने हाज हाउस निर्मार की योगी ने जाच कराने के दिया आदेस कहा करोडों का कर लिया है आजम ने इन में घोटा ला जया दोस्ता आपको दा दें कि उत्तर पिर देस की योगी सरकार समाजबादी पार्डी के नेता आजम खान की मुस्कले और बढ़ाने वाली है अब गाजियाबाद और नकलों में बने हाज हाउस के निर्मार की जाच बनवाने में घोटा ला किया है अब योगी सरकार इसका खुलासा करने की त्यारी में है और उत्तर पिर देस में जाच के लिए भी आजम खान के खिलाफ एसाइटी योगी सरकार ने बना दिया तो ये बड़ा आदेस है कि योगी सरकार किस तरह से आजम खान पर जूटे अगबाकर उन्हें जेल में रखे हुए है लेकिन अब उन पर एक और सिकंजा कसा जा रहा है इसी बीच बत दोस्ता अगली ख़बर क्यों तो ट्रस्ट ने किया बड़ा एलान आयुद्धा में बाबरी मजजित के बराबर आकार की बनेगी नई मजजित ज्याद उस्ता युद्धा में बाबरी मजजित को तोड़ कर पहां मंदिर बनाया गया और उस मजजित की जगा अयुद्धा के धन्नी पुरा में दे दी अब इसे बीच ख़बर सामने निकल कर आ रिये कि अयुद्धा बाबरी मजजित के ट्रस्ट ने एखलान क्या है कि जो बाबरी कारी ने दिया यानि आपको उताने की जैसी मस्जित अयुद्धा में बनी हुई थी और जितने बीच में जितनी जगा में ये मस्जित बनी हुई थी उतनी ही जगा में अयुद्धा के धन्नीपुरा गाउं में नई मस्जित अयुद्धा की मस्जित का ट्रस्ट बनाएगा औ इसी बीच पर तो दोस्ता अगली पड़ी ख़वारी के ओर तो कनिया कुमार की नाइकता छीनने के लिए दाकिल याचका कोटने की खारिट भगत को लगाया 25,000 रुपे का जुर्माना जया दोस्ता आपको दादें कि जवालल नहरू, यूनिवर्सिटी और छात्र संके पूर्व अध्यक्ष कनिया कुमार की वारते नाइकता छीनने की मांग को लेकर इलावाद हाई कोट में भगतो द्वारा याचका दाकिल की गई थी कोट ने कनिया कुमार की नाइकता छीनने वाली याचका को आज खारिच कर दिया इतना ही नहीं इलावाद हाई कोट ने जिस व्यक्ती ने याचका दाकिल की थी उस सक्स पर 25,000 रुपे का जुर्माना भी लगाया है जिसके बाद भक्त की निकल पड़ी वहीं आपको उताने की कोट ने याचका करता पर जुर्माना लगाती वे कहा कि इस तरह की फिजूल याचकां से कोट का समय वरबाद हुआ है वहीं आपको उताने की इसलिए इन पर 25,000 रुपे का जुर्माना लगाया है और 30 दिनों के भीतर इस भक्त को जमा करने के कोट म आदेश भी देती हैं जुर्माना तो किस तरह से ये बड़ी ख़वर सामने निकल करारी कि अगर कोई ब्यक्ती देश में लोग तंतर के लिए आवाज उठाता है तो उसे देश द्रोही या फिर पाकिस्तानी बोल दिया जाता है लेकिन कोट ने निस पक्षता से फैसला सु जूत बहुत निस दिए घर कोई पता है निकल कर दो पाकिस्तानी आवाजा है लोग वह आगर में लोगही तो रहाभ रहा है लोगा है लोगा